Hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Auto Compare में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं टाटा की नई altroz और मारुति की मौजूदा स्विफ्ट के बीच में। दोस्तों क्या टाटा की ये नई altroz मारुति स्विफ्ट को टक्कर दे पाएगी या नहीं, आज की वीडियो हम ये देखेंगे। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले डिज़ाइनिंग के साथ। तो tata altroz के अंदर आपको अल्फा आर्क आर्किटेक्चर देखने को मिलता है, जो कि एक प्रीमियम हैचबैक कार है। वहीं बात की जाए मारुति स्विफ्ट, तो यहाँ पर आपको हॉटेक प्लेटफॉर्म देखने को मिलता है, जो ये भी एक फाइव सीटर फैमिली कार है। लेकिन दोस्तों शुरुआत करेंगे इंजन के साथ। तो देखिए सबसे पहले altroz के इंजन में आपको बता दूं तो इसमें आपको वन पॉइंट टू लीटर का Revotron B S six three cylinder का इंजन देखने को मिलता है। ये पेट्रोल इंजन है और ये जनरेट करता है छियासी पी एस का power with the torque of one hundred thirteen newton metre. और दूसरा इंजन डीजल आता है, जो कि ये आपका वन पॉइंट फाइव लीटर का Revotron B S six four cylinder ninety P S power generate करती है at the rate of two hundred newton metre torque. देखने वाली बात यह है कि जो इसका पहला इंजन है वो एक थ्री सिलेंडर इंजन है। अब बात करें मारुति की स्विफ्ट की, तो देखिए मारुति की स्विफ्ट के अंदर आपको पहला इंजन है वन पॉइंट टू लीटर का V B T petrol engine देखने को मिलता है और मैं बता दूं ये एक बी एस फोर इंजन है। और वहीं सेकंड इंजन की बात की जाए तो वो स्विफ्ट में आपको वन पॉइंट थ्री लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलता है और ये एक फोर सिलेंडर इंजन है और ये एक D D S I engine है और दोस्तों ये भी एक बी एस फोर इंजन है। तो यार सबसे बड़ा डिफरेंस तो आपको यहीं क्लियर हो गया कि आपको altroz में बी एस सिक्स इंजन देखने को मिलता है जो कि बिल्कुल नया है। वहीं आपको वी बी टी जो कि मतलब स्विफ्ट है उसके अंदर आपको बी एस फोर इंजन देखने को मिलता है। तो नई टेक्नोलॉजी उतने ही प्राइस में मिल रही है, तो क्या बात है। आइए दोस्तों बात कर लें यहाँ पर यहाँ पे ट्रांसमिशंस की। तो यहाँ पर आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दोनों ही गाड़ी में देखने को मिलता है। हालांकि ये भी altroz में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन को रिलीज नहीं हुआ है। बात की जाए बूट स्पेस, तो आपको altroz में तीन सौ पैंतालीस लीटर का बूट स्पेस, सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक और फाइव सीट्स देखने को मिल जाते हैं। वहीं बात करें स्विफ्ट में तो आपको दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस, सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक और फाइव सीट्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ बूट स्पेस की बात की जाए तो आपको altroz में तीन सौ पैंतालीस लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है, कहाँ आपको स्विफ्ट में दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है। तो in terms of boot space जगह के बारे में बात करें तो यहाँ भी altroz काफ़ी ज़्यादा बेहतर दिखता है स्विफ्ट से। आइए कुछ फीचर्स की बात की जाए तो दोनों ही गाड़ी आपको दो एयरबैग देखने को मिलता है। लेकिन भाई एक चीज़ है जो tata altroz को काफ़ी अलग बनाती है, वो है सेफ्टी। दोस्तों tata altroz को five star global N C A P rating मिले हैं। वहीं बात की जाए मारुति स्विफ्ट में तो मात्र आपको टू स्टार देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आप सुनकर चौंक गए होंगे कहाँ पाँच स्टार और कहाँ टू स्टार। तो अगर बात कर ले सेफ्टी की तो मैं कह सकता हूँ tata altroz का अल्फा आर्क आर्किटेक्चर सुपर्ब है, लेकिन अगर कंपेयर करें हम हार्टेक प्लेटफॉर्म तो वो उतना सेफ नहीं है एज कंपेयर टू altroz. बात की जाए दोनों ही गाड़ी में A B S E B D देखने को मिलता है, पर आपको टाटा की altroz में कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल सिस्टम देखने को मिलेगा जो कि मारुति के स्विफ्ट में नहीं देखने को मिलता है।
दोस्तों दोनों ही गाड़ी में rear parking sensor and cameras देखने को मिलेंगे, I S O child fix seats देखने को मिलेंगे और पार्किंग असिस्टेंट देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों बात करें ओवरऑल कॉम्पैक्ट बजट कार कौन सी है, तो यार सेम प्राइस में आपको बी एस सिक्स इंजन और फाइव स्टार का global N C A P rating देखने को मिलता है। तो भाई मैं आपको क्लियरली बोल सकता हूँ tata altroz ही सबसे ज़्यादा बेस्ट है। हालांकि अब मार्केट में आने के बाद किसकी लुक लोगों को ज़्यादा पसंद आती है, इंटीरियर डिज़ाइन किसका लोगों को ज़्यादा पसंद आता है, ये लोगों को सोचने के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों मैं इंटीरियर और एक्सटीरियर का फोटोज़ चला देता हूँ, आप डिसाइड करके बताओ यार comment बॉक्स में आपको किसका इंटीरियर ज़्यादा बेहतर लग रहा है। दोस्तों और भी ऐसे कंपेरिजन आते रहेंगे, इन कंपेरिजन को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए autocompare को। और अगर आपको ये वाली कंपेरिजन पसंद आई हो ना तो वीडियो पे एक लाइक ठोकिए और साथ ही चैनल कर लीजिए सब्सक्राइब। तो thanks for watching, take care and good bye. और दोनों में से कौन सी गाड़ी पसंद आ रही है प्लीज comment बॉक्स में बताएं। Thanks for watching, take care and good bye, subscribe auto compare.